Hello everybody, CareerRide Hindi की इस बिजनेस आइडिया सीरीज में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अपने पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि ये जो Food Processing का सेक्टर है ये किस तरह से इंडिया के लिए एक आने वाले समय का बिजनेस होने वाला है और क्यों आपको इस सेक्टर में बिजनेस करने के बारे में सोचना चाहिए। इसी वीडियो में मैंने आपसे ये भी वादा किया था कि बहुत ही जल्दी मैं आपसे कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स भी डिस्कस करूंगी जो कि फूड सेक्टर में अगर आप Food Processing के सेक्टर में अगर आप एंटर होना चाहते हैं तो उस सेक्टर में आप किस तरह के प्रोडक्ट्स पे काम कर सकते हैं। तो अपने आज के इस वीडियो में आपसे कुछ ऐसे ही प्रोडक्ट्स डिस्कस करने के लिए आई हूँ जिनमें से कि काफ़ी सारे जो प्रोडक्ट्स हैं वो काफ़ी बेसिक लेवल के प्रोडक्ट्स हैं और आपको सुनने के बाद खुद लगेगा कि हाँ वाकई में अगर इन प्रोडक्ट्स के ऊपर हम काम करना start करें तो एक अच्छा मुनाफा हम कमा सकते हैं, हमें एक अच्छा मार्केट मिल भी जाएगा। इसी के साथ साथ कुछ स्पेसिफिक प्रोडक्ट्स हैं, कुछ स्पेशलाइज्ड प्रोडक्ट्स हैं, उनके बारे में भी आपसे बात करूंगी और आपको बताऊंगी कि अगर आपके पास थोड़ी सी पैसे की सुविधा अवेलेबल है तो उस तरह के प्रोडक्ट्स पे भी आपको काम करना चाहिए। एक काफ़ी इन्फॉर्मेशन से भरपूर वीडियो होने वाला है, हमेशा की तरह पूरी तरह से ज़रूर देखिएगा बिना किसी भी पार्ट को स्किप किए हुए। तो देखिए, ये जो Food Processing का सेक्टर होता है इसका एक बहुत बड़ा पर्पज़ होता है कि आप किसी की लाइफ में कन्वीनियंस ऐड करने की कोशिश कर रहे हैं और अगर ये कन्वीनियंस आप उसकी रोज़मर्रा की लाइफ में ऐड कर दें तो कहना ही क्या है, और वो भी हेल्थ के साथ, तब तो कस्टमर आपका प्रोडक्ट खरीदेगा ही खरीदेगा। यहाँ पर जो सबसे पहला काम मैं आपको सजेस्ट करने जा रही हूँ वो है vegetables से रिलेटेड, यानी कि आप vegetables को Process करके सेल करने की कोशिश कर सकते हैं। अब ये जो vegetables को आप Process करते हैं ये आप वेरियस लेवल्स पे आप इनको Process कर सकते हैं। जो सबसे सिंपल काम हो सकता है वो हो सकता है कि आप सिंपल इनको चॉपिंग करके एंड पैकिंग करके इनको सेल कर दें, चाहे आप सुपर मार्केट्स के थ्रू सेल करें, चाहे आप अपने लोकल रिटेल शॉप्स के थ्रू सेल करें। लेकिन अगर आप ये चॉप्ड vegetables अवेलेबल करवा देते हैं किसी के लिए तो सोचिए कोई ऑफिस से घर वापस आया, उसको खाना बनाना है और उसके पास चॉप्ड vegetables रेडी हैं जो उसकी उसने मार्केट से खरीद लिए हैं आते आते, लाइफ कितनी ईजी हो जाती है। इसी के साथ अब एक लेवल ऊपर बढ़ने की कोशिश कीजिए। अगर अगर आपको लगता है कि आपके पास चॉप्ड vegetables से ज़्यादा सक्षमता आपके पास अवेलेबल है तो आप कुछ चीज़ों को ड्राई करके उसको सेल करने की कोशिश कीजिए। सूखी मिर्चियाँ होती हैं। फिर मैंने देखा कि एक रीजन हमारे कंट्री का ऐसा भी है जहाँ पर फॉर एग्जांपल जो फूल गोभी होता है जिसको कि हम कॉलीफ्लावर कहते हैं, उसको भी सेल करके, उसको आप ड्राई करके उसको सेल करने की लोग कोशिश करते हैं। इसके बाद में अगर एक लेवल आप और ऊपर बढ़ें तो आप देखिए आप फ्रोज़न vegetables सेल कर सकते हैं। अब इन फ्रोज़न vegetables में अभी तक हम जो फ्रोज़न मटर मार्केट में देखते थे, लेकिन आप सोचने की कोशिश कीजिए कि कितने सारे vegetables ऐसे होते हैं जो कि ऑल थ्रू द ईयर नहीं मिलते हैं। अगर आप उनको फ्रोज़न फॉर्म में सेल करने की कोशिश कर सकें, फॉर एग्जांपल आप गाजर सेल करने की कोशिश कर सकते हैं, मार्केट में एक समय ऐसा भी आता है जबकि जो फ्रेंच बीन्स होती हैं वो बहुत कॉस्टली हो जाती हैं। इसी तरह से आप एक मिक्स्ड vegetables का एक पैकेट बना करके फ्रोज़न फॉर्म में उसको सेल करने की कोशिश कर सकते हैं। इसके बाद में अगर आप एक लेवल और ऊपर बढ़ें तो आप इनको कैन फॉर्म में भी सेल करने की कोशिश कर सकते हैं। मशरूम्स आप देखते हैं मार्केट में सेल होते हैं, एलोपिनोस सेल होते हैं। इसी तरह से फाइंड आउट करने की कोशिश कीजिए कि आप किस प्रोडक्ट के ऊपर काम कर सकते हैं, कौन सा वेजिटेबल है और उसको आप किस लेवल पे प्रोसेस करके सेल करने की सक्षमता रखते हैं। अपनी सक्षमता के हिसाब से vegetables को चूज़ कीजिए अपने रीजन के हिसाब से और अपनी सक्षमता के हिसाब से उनको प्रोसेस करके सेल करने की आप कोशिश कर सकते हैं। एक बहुत ही बेसिक सेक्टर है जो कि लोगों की लाइफ में बहुत कन्वीनियंस ऐड कर सकता है और आपको दे सकता है आपका बिजनेस। अब जो दूसरा काम यहाँ पर आप कर सकते हैं वो हो सकता है कि आप डिफरेंट टाइप के फ्लावर्स बना के मार्केट में सेल करने की कोशिश कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप बेसन का आटा बेच सकते हैं, आप गेहूं का आटा बेच सकते हैं, जवारी, बाजरी, नाचनी, डिफरेंट टाइप के जो यहाँ पर फ्लावर्स हैं वो सेल किए जा सकते हैं। देखिए, अभी तक जो हमारा फोकस था वो काफ़ी ज़्यादा वीट फ्लावर के ऊपर था, लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे समय आगे बढ़ता जा रहा है और लोगों की हेल्थ के प्रति रुझान बढ़ती चली जा रही है, वैसे वैसे लोगों को ये समझ में आया है कि सिर्फ वीट फ्लावर ऐसा एक फ्लावर नहीं है जो कि हमारे डाइट में हमें कंज्यूम करना चाहिए। उनको मिलेट्स की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा समझ में लोगों को अब आने लगी है, जिसमें कि आप इंक्लूड कर सकते हैं जवारी, बाजरी, नाचनी, इस तरह के जो ग्रेन्स हैं जो कि अभी तक हमने कहीं ना कहीं उनको इग्नोर करके रखा हुआ था, हम उनको अपनी रेगुलर डाइट का हिस्सा नहीं बना रहे थे, उनके ऊपर भी आप वर्क कर सकते हैं। आपको फाइंड आउट करना पड़ेगा कि आपके रीजन के वो कौन से ग्रेन्स हैं जो कि काफ़ी पॉपुलर हैं। इनफैक्ट दूसरे रीजन के भी ग्रेन्स के ऊपर भी आप वर्क कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप देखेंगे कि जो नाचनी होती है ये महाराष्ट्र में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, लेकिन अगर आप थोड़ा सा नॉर्दर्न रीजन में चले जाएंगे, आप बिहार में चले जाइए, झारखंड चले जाइए, आप यूपी चले जाइए, उस रीजन में नाचनी इतनी ज़्यादा पॉपुलर नहीं है। इसी तरह से जो मक्का है वो ज़्यादा पॉपुलर है पंजाब साइड में, लेकिन अब महाराष्ट्र में भी लोग इसको कंज्यूम करने लगे हैं। तो थोड़ा सा रीजन सेलेक्ट कर लीजिए। एक मार्केट ऐसा होगा जहाँ पर आपको काफ़ी बड़ा उसका मार्केट मिल जाएगा उस प्रोडक्ट का, और एक रीजन ऐसा होगा जहाँ पर आप अगर प्रोडक्ट्स को ऑनलाइन सेल करेंगे तो उस केस में आपको थोड़ा-थोड़ा मार्केट वहाँ से भी मिलता रहेगा, लेकिन वो मार्केट भी धीरे-धीरे करके डेवलप हो जाने हैं समय के साथ में। अब इसी के साथ-साथ एक काम आप और कर सकते हैं। ये तो हो गया एकदम बेसिक काम जो कि आप ग्रेन्स की जगह आप फ्लावर्स, अच्छी क्वालिटी के फ्लावर्स बना के सेल करने की कोशिश कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आपको एक बात ध्यान में रखनी होगी, वो बात आपको ध्यान में ये रखनी होगी कि मैंने मार्केट में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम नोटिस कर रही हूँ। वो प्रॉब्लम ये है कि इस तरह के वीडियोस को देखने के बाद में आप में से काफ़ी सारे लोग बिजनेस में एंटर करने का मन तो बना लेते हैं, लेकिन आपका जो प्राइसिंग का फैक्टर है उसको आप ध्यान में नहीं रखते। इसके कारण प्रॉब्लम ये होता है कि आपका जो प्रोडक्ट होता है वो कंपैरेटिवली कॉस्टलियर हो जाता है और उसके कारण कस्टमर उसको खरीदता नहीं है।
अब इसको डील करने का क्या तरीका है? इसको डील करने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि आप जिस समय रॉ मटेरियल को परचेज कर रहे हैं उसी समय आपको पता होना चाहिए कि मैं बिजनेस को अपने कैसे बढ़ाऊंगा या बढ़ाऊंगी, और उसी समय जिस समय आप अपने रॉ मटेरियल को प्रोक्योर कर रहे हैं उसको राइट आप क्वांटिटी में, राइट आप रेट में प्रोक्योर कीजिए। उसके बाद में आपका जो मशीन्स आपके चलते हैं वो भी आपके कॉस्ट में ऐड करते हैं। तो देखिए कि फाइनल प्रोडक्ट को मेरे को किस दाम में मार्केट में लेके आना चाहिए और मैं उसको किस तरह से लेकर के आ सकती हूँ। वो अगर वो प्लानिंग आपकी अगर मिस आउट हो गई तो आपका प्रोडक्ट राइट मार्केट में नहीं आ पाएगा राइट प्राइसिंग पे, और उस केस में आप मार्केट लूज आउट कर देंगे। तो देखिए, सिर्फ फ्लावर के ऊपर वर्क करने से काम नहीं चलेगा, काम तब चलेगा जब आप राइट क्वालिटी का प्रोडक्ट राइट ब्रांडिंग के साथ में और राइट प्राइसिंग के साथ में मार्केट में लेकर के आएंगे। अब जैसे जैसे हम समय में एडवांस होते जा रहे हैं, और मैंने आपसे अभी अभी बताया कि लोगों को मिलेट्स की इंपॉर्टेंस काफ़ी समझ में आई है, तो आप एक काम और कर सकते हैं। वो काम आप ये कर सकते हैं कि अगर आपके पास थोड़ी सी अगर पैसे की सुविधा अवेलेबल है और आप थोड़े से क्रिएटिव दिमाग के कोई बंदे हैं, तो आप ये सोच सकते हैं कि वो कौन से प्रोडक्ट्स हैं मार्केट में जो कि रिफाइंड फ्लावर यानी कि मैदा से फ़िलहाल बन रहे हैं, और उनको किस तरह से आप हेल्दी फ्लावर्स को यूज़ करके बना सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जो भी चीज़ें मैदा से, मान लीजिए नूडल्स अभी तक बन रहे थे, तो अब मैं देख रही हूँ कि मार्केट में काफ़ी सारे मिलेट्स के बने हुए नूडल्स भी आने लगे हैं। तो आप और भी प्रोडक्ट्स इस तरह के फाइंड आउट करने की कोशिश कीजिए जो कि फ़िलहाल तक मैदा से बन रहे थे, और उनका एक आप हेल्दियर ऑप्शन मार्केट में लाने की कोशिश कीजिए। बहुत ही बेसिक एग्जाम्पल है कि आप मल्टीग्रेन लड्डूज बना सकते हैं, आप मल्टीग्रेन नूडल्स बना सकते हैं, ये काफ़ी बेसिक एग्जाम्पल्स हैं, लेकिन इसी के साथ साथ आप कुछ एडवांस प्रोडक्ट्स के ऊपर भी वर्क कर सकते हैं। तो इस तरह के हेल्दी फ्लावर्स के ऊपर आप वर्क कीजिए। आप फ्लावर सेल कर सकते हैं, साथ के साथ में इनको प्रोसेस करके कुछ और भी बनाने की कोशिश कर सकते हैं। अभी तक मार्केट में फॉर एग्जाम्पल हम लोग देखिए पापड़ जो बनाते थे वो बहुत सारी दालों के पापड़ हमारे यहाँ बनते थे, लेकिन इसी के साथ साथ अभी मार्केट में जवारी के पापड़ आने लगे हैं, नाचनी के पापड़ आने लगे हैं। तो अगर आप कुछ मल्टीग्रेन पापड़ लेकर के आ सकते हैं तो ये भी आपके लिए एक बिजनेस हो सकता है। कोशिश कीजिए कि आप हेल्थ के अराउंड काम करें और इन ग्रेन्स को यूज़ करते हुए काम करें, ये आपके लिए नेक्स्ट बिजनेस आइडिया हो सकता है। अब आज की वीडियो के लिए जिस तीसरे सेक्टर की मैं आपसे यहाँ पर बात करने जा रही हूँ वो सेक्टर है सुपर फूड्स एंड Nutraceuticals का। देखिए, हम सभी ने देखा कि कोरोना के समय में किस तरह से हमने अपने लाइफस्टाइल को क्यूरेटिव से शिफ्ट करके प्रिवेंटिव की तरफ लेकर आने की कोशिश की है, यानी कि बीमारियां हमें हो ही ना, उससे पहले ही हम अपने शरीर की तरफ सजग रहें और सही चीज़ें खा के उसे एकदम तंदुरुस्त रखें। अब इसमें जो एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं वो है हमारे सुपर फूड्स। ये सुपर फूड्स क्या होते हैं? सुपर फूड्स ऐसे फूड आइटम्स होते हैं जो कि हमारी हेल्थ को, हमारी इम्यूनिटी को बूस्टअप करके रखते हैं। इसमें आपके इंक्लूड होते हैं बहुत सारे तरह के बेरीज इंक्लूड होते हैं, फिर आपके ड्राई फ्रूट्स होते हैं, बहुत सारे नट्स इसमें आते हैं। इनफैक्ट आपके जो गार्लिक होते हैं, स्पिनच है, केल है, ये सभी चीज़ें ये भी आपके सुपर फूड्स में अब इंक्लूड होने लगी हैं।
अब इनमें प्रोसेसिंग ने कैसे रोल प्ले किया? अब देखिए, हुआ क्या कि कुछ समय तक पहले तक मैं आपको अपना खुद का एग्जाम्पल बताती हूँ। कुछ समय पहले तक मैं मार्केट से गार्लिक खरीदती थी। उसके बाद मैंने देखा कि भाई अब छिला हुआ गार्लिक पैक होके आने लग गया है, बहुत बढ़िया बात है। गार्लिक का पेस्ट आने लगा, बहुत बढ़िया बात है। उसके बाद फिर धीरे धीरे करके लोगों ने ड्राइड गार्लिक के फ्लेक्स मार्केट में सेल करने start किए। उसके बाद कुछ लोगों ने और आगे सोचा और देखा कि मार्केट में बढ़िया ब्रांडेड बॉटल्स में आए गार्लिक के ड्राइड ग्रेन्स, जिनको कि आप सूप्स में यूज़ कर सकते हैं या कहीं पे भी आप जहाँ टॉपिंग्स के लिए यूज़ करना चाहते हैं वहाँ यूज़ कर सकते हैं। तो एक क्या था, एक ऊपर के लेवल की थिंकिंग थी ये कि गार्लिक का क्या किया जा सकता है, ये सुपर फूड है, इसको किस तरह से लोगों की ज़िंदगी में ईजिली अवेलेबल कराया जा सकता है। तो अगर आप इस तरह का कोई काम कर सकते हैं तो ये भी आपके लिए काफ़ी एक इंटरेस्टिंग काम हो सकता है। इंटरनेट पर जाइए, Super Foods तलाश कीजिए और देखिए कि उनको आप किस तरह से प्रोसेस करके सेल कर सकते हैं। अब जैसा कि मैंने आपसे कुछ ही मिनटों पहले कहा था कि Nutraceuticals एक ऐसा सेक्टर है जिसके ऊपर आप अगेन काफ़ी बड़े रूप में काम कर सकते हैं एंड ये एक काफ़ी पॉपुलर होता हुआ सेक्टर है। अब Nutraceuticals क्या होता है? Nutraceuticals आपके ऐसे प्रोडक्ट्स होते हैं, फूड प्रोडक्ट्स होते हैं जो कि आपकी बॉडी के लिए एज मेडिसिन काम करते हैं। इनको अगर आप अपने रेगुलर कंजम्पशन में रखते हैं तो फॉर एग्जांपल आपके जो बी ट्वेल्व लेवल्स होते हैं, potassium, calcium, iron, omega D three, इस तरह के जो लेवल्स होते हैं आपकी बॉडी में, इनको ये मेंटेन करके रखते हैं प्रॉपरली। तो आप अगला काम क्या कर सकते हैं, इसके लिए आपको थोड़े से पैसे की ज़रूरत पड़ेगी। इस काम को करने के लिए आप इंटरनेट पर जाइए, Nutraceuticals तलाश कीजिए, देखिए वहाँ पर कौन से प्रोडक्ट्स यहाँ पर लिस्टेड हैं और उनमें से आप किस प्रोडक्ट के ऊपर काम कर सकते हैं। आपको एक होता है कि एक इंक्लिनेशन है किसी पर्टिकुलर प्रोडक्ट के लिए, या हो सकता है कि आपके रीजन में उस तरह का प्रोडक्ट काफ़ी ज़्यादा मिलता हो, या आपको उस प्रोडक्ट के बारे में काफ़ी अच्छी ऑलरेडी नॉलेज हो। तो अगर आपके पास ऐसे कोई प्रोडक्ट्स आपको मिलते हैं तो उनको भी आप प्रोसेस करके सेल करने के बारे में सोच सकते हैं। इसका एक अच्छा, काफ़ी अच्छा डोमेस्टिक मार्केट भी डेवलप हो रहा है, इनफैक्ट इसका एक काफ़ी अच्छा एक्सपोर्ट मार्केट भी है। तो आप दोनों तरह के मार्केट को टारगेट करने की कोशिश कर सकते हैं अगर आप एक अच्छा जेन्युइन प्रोडक्ट मार्केट में लेकर के आएंगे तो। अब यहाँ पर जिस अगले प्रोडक्ट के ऊपर आप काम करने के बारे में सोच सकते हैं वो हो सकते हैं आपके Organic Sugar Free Products. अब ये Organic Sugar Free Products के ऊपर आप क्यों काम करेंगे? देखिए, समय ऐसा आ रहा है कि लोगों को धीरे धीरे समझ में आ रही है बात कि भाई ये जो रिफाइंड शुगर है इसका कंजम्पशन हमें अब कम करना होगा अगर हमें अपनी अच्छी हेल्थ रखनी है तो। इसी के साथ साथ Organic आप खुद देख रहे हैं कि किस तरह का एक बज़वर्ड बन के मार्केट में उभर रहा है, because everybody wants to consume products जिसमें कि बहुत ज़्यादा पेस्टिसाइड्स नहीं हैं, जिसमें बहुत ज़्यादा कोई फर्टिलाइजर्स नहीं हैं, नेचुरल हैं जो कि। तो अगर आप इस तरह के फॉर एग्जांपल कोई जैम्स बना सकते हैं जो कि शुगर फ्री हों, Organic हों, जैम्स, जेलीज, या मान लीजिए आप कोई फ्रूट ड्रिंक्स बनाते हैं अगर इस तरह के शुगर फ्री, या कोई अगर इस तरह के जो आप प्रीमिक्सेस बना करके सेल करते हैं मार्केट में, तो ये आपके लिए एक अच्छा सोर्स हो सकता है एक अच्छे बिजनेस को बनाने का। अब देखिए, वीडियो के शुरू में ही मैंने आपसे कहा था कि जो Food Processing का सेक्टर होता है इसका जो एक फोकस होता है वो ये भी होता है कि हम लोगों की लाइफ में कन्वीनियंस ऐड कर दें।
और यहाँ पर जिस एक और सेक्टर के ऊपर आप टारगेट कर सकते हैं वो हो सकता है Comfort Foods का सेक्टर, यानी कि आप रेडी टू कुक या तो प्री मिक्सेस मार्केट में अवेलेबल करवा पाएँ या आप ready to eat products market में अवेलेबल करवा पाएँ कोई। तो फॉर एग्जांपल अब आप देखिए, पहले हम क्या होता था, अगर हमें इडली बनानी होती थी, डोसा बनाना होता था, तो हमें चावल भिगा के रखने होते थे, दाल भिगा के रखनी होती थी, उसको खुद प्रोसेस करना पड़ता था। लेकिन फिर समय आया कि मार्केट में इस तरह के जो बैटर्स थे वो रेडीमेड मिलने लगे। अब कितना लाइफ ईजी हो गई है, इडली बनानी है, डोसा बनाना है, इंस्टेंटली आपका काम हो जाता है। इसी तरह से आप दूसरे प्रोडक्ट्स के ऊपर भी काम कर सकते हैं। आपके एरिया में जो भी आपके रीजन में इस तरह के हेल्दी फूड्स खाए जाते हैं जिनके आप प्रीमिक्सेस बना के अवेलेबल करवा सकते हैं अगर मार्केट में, तो ये आपके लिए काफ़ी बढ़िया काम हो सकता है। इसी के साथ साथ जो एक और काम आप कर सकते हैं वो हो सकता है कि आप कुछ ready to eat healthy foods, comfort foods market में अवेलेबल करवा दें। फॉर एग्जाम्पल आप देखिए कि आज की तारीख में आप जो मलाबारी पराठा होता है वो आपको पैक्ड मिलने लगा है, लच्छा पराठा आपको पैक्ड मिलने लगा है। अगर इस तरह का काम भी आप कर सकते हैं तो ये भी आपके लिए एक काफ़ी अच्छा बिजनेस का जरिया हो सकता है। अब भाई हम हिंदुस्तान में रहते हुए डेयरी सेक्टर के बारे में बात ना करें, ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है, बिकॉज ये जो डेयरी है इस सेक्टर में हम में से काफ़ी सारे लोग काम करते हैं और ये काफ़ी बड़ी इंडस्ट्री है इंडिया में। अब इसी डेयरी में अगर आप काम करते हैं और आप सीधा दूध को सेल करने की मार्केट में कोशिश करते हैं तो आप सभी जानते हैं कि आपके जो दाम होते हैं आपको वो कम मिलते हैं, आपके जो प्रॉफिट्स होते हैं वो कम होते हैं। लेकिन अगर इसी दूध को आप प्रोसेस कर देते हैं, इसका पनीर, मावा, बटर, घी या आम्रखंड, श्रीखंड, इस तरह की चीज़ें मार्केट में बना के सेल करते हैं तो आपके जो प्रॉफिट्स होते हैं वो मार्जिन बढ़ जाते हैं। लेकिन अब भाई इतने प्रोसेसिंग के बारे में आप में से सब लोग जानते हैं, इसके आगे क्या किया जा सकता है? इसके आगे अगर आप इस दूध को मान लीजिए किसी ऐसे तरीके के चीज़ में कन्वर्ट कर लेते हैं, मान लीजिए आप इसको किसी तरह के इटालियन चीज़ में कन्वर्ट करने का प्रोसेस जान लेते हैं या आप इसको ग्रीक योगर्ट में कन्वर्ट कर लेते हैं, तो आप देखिए आपके जो प्रॉफिट मार्जिन्स होते हैं वो बढ़ जाते हैं, बिकॉज इस तरह के प्रोडक्ट्स जो अब हैं वो इंडिया में आ रहे हैं मार्केट में और लोगों का कंजम्पशन भी इनके बारे में बढ़ रहा है। इसी तरह से अगर आप मान लीजिए कुछ अच्छे शेक्स में इनको कन्वर्ट कर लेते हैं तो अगेन आपके जो प्रॉफिट्स होते हैं वो हाई हो सकते हैं। तो डेयरी सेक्टर में एंटर अगर हैं आप काम करते हैं तो आप कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स ढूंढने की यहाँ पर कोशिश कीजिए जो कि इंडिया में अब एंटर हो रहे हैं। फॉर एग्जांपल जैसे मैंने अभी आपसे बात किया था कि ग्रीक योगर्ट बनाने के बारे में आप कोशिश कर सकते हैं, आप इसको किसी एडवांस चीज़ में कन्वर्ट करने की कोशिश कर सकते हैं, तो आपके जो प्रॉफिट्स हैं वो बढ़ते चले जाएंगे और आपका जो मार्केट है वो भी एक अच्छा मार्केट आपको मिल सकता है। तो दोस्तों अपने आज के इस वीडियो में तो हमने कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स के बारे में जाना जो कि अगर आप Food Processing के सेक्टर में इंटर होना चाहते हैं तो उन पर आप काम कर सकते हैं। अब जो ये Food Processing का सेक्टर है, ये जैसा कि मैंने आपको बताया कि काफ़ी एक उभरता हुआ सेक्टर है और इसको सपोर्ट करने के लिए गवर्नमेंट ने काफ़ी सारी स्कीम्स, काफ़ी सारी पॉलिसीज़ भी लॉन्च की हैं।
तो आने वाले वीडियोस में मैं आपसे उन स्कीम्स एंड उन पॉलिसीज़ के बारे में भी बात करूंगी, ताकि आपको जो काम करना है इस सेक्टर में, आप में से जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं उनको ये पता चल सके कि किस तरह से इन government schemes and पॉलिसीज़ का हेल्प लेकर के आप अपने बिजनेस को बड़ा बना सकते हैं, बिजनेस के प्रोडक्शन पार्ट से भी, या अगर आपको कोई ट्रेनिंग चाहिए, आपको अपने प्रोडक्ट को मार्केट करना है, उसमें आपको इन स्कीम्स के थ्रू किस तरह से मदद मिल सकती है। तो I hope आप लोगों को आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आप लोगों को यूजफुल लगा है तो इसको लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा अपने और दोस्तों के साथ भी। और इसी के साथ साथ अगर और भी इस तरह के वीडियोस देखते रहना चाहते हैं जो कि बढ़ा सकें हम सभी के कमाई के ज़रियों को, तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इस तरह की वीडियोस देख करके आती ही रहूँगी जो कि हमें हेल्प कर सकें कुछ छोटे छोटे बिजनेसेस को सेटअप करने में और अपने पैरों पर खड़ा होने में। जल्दी ही मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।